WTO की साइट पर जाएँगे तो आपको तीन बक्सों का एक जिक्र मिलेगा। भारत चाहता है कि खाद्यान्न सब्सिडी और भंडारण को ग्रीन बक्से में रखा जाए, जैसे विकसित देशों के ज्यादातर प्रावधान उसमें है, ताकि उसे नए समझौते के बाद भी अनुमति मिलती रहे। लाल बक्से में सब्सिडी का प्रावधान है जिस पर साफ-साफ रोक है। पीले रंग के बक्से में वैसी सब्सिडी है जिसे धीरे-धीरे कम आपको करनी, करते रहना होगा। इसी में समर्थन मूल्य और किसानों को नकद देने का की बात है। भारत में किसानों को बिजली, खाद, कर्ज, मुआवजा, बीमा की शक्ल में कई प्रकार की सब्सिडी मिलती है। भारत इसके खिलाफ स्टैंड नहीं ले सकता। अगर सुरजीत एस भल्ला की बात मानकर ले लिया तो क्या परिणाम होंगे, इस पर भी बात होनी चाहिए। प्राइम टाइम में सवाल यही है कि जहां साइन करना है कीजिए, लेकिन इतना बता दीजिए कि क्या चुनाव में आपने किसानों से कहा था कि सरकार में आते ही सब्सिडी खत्म कर देंगे। विकसित देश जब अपने किसानों को सब्सिडी देते हैं ऐसा कहा जाता है, भल्ला साहब सहमत नहीं होते हैं तो हम क्यों ना दें। हम इसी पर बात करेंगे। ऑक्सिस इन्वेस्टमेंट्स के चेयरमैन हैं सुरजीत एस भल्ला साहब हैं और Devinder Sharma हैं कृषि अर्थशास्त्री। भल्ला साहब, मैं आपसे ही पहले जानना चाहता हूं, हम अपने हिंदी के दर्शकों की सुविधा के लिए और आसानी के लिए भी, कि क्यों आप इस बात की दलील दे रहे हैं सरकार के फैसले के खिलाफ कि हमें हिंदुस्तान को WTO पर इस व्यापार सरलीकरण समझौते पर अगर हम दस्तखत करेंगे तो हमारा फायदा ज्यादा बड़ा है।
देखिए, बातचीत ये हुई है कि हमें WTO के ट्रेड फैसिलिटेशन से मानकारी नहीं है। वो इसलिए नहीं है कि हमारे food सिक्योरिटी कंसर्न्स हैं। आपने ये सुना होगा, सबने ये सुना है कि हमारी food सिक्योरिटी है।
हाँ।
तो सीधी बात ये है कि WTO के मुताबिक अगर हिंदुस्तान पांच सौ हजार करोड़ भी खर्चना चाहे food सिक्योरिटी के ऊपर, वो कर सकता है।
हाँ। हाँ। अच्छा।
टेन परसेंट ऑफ जीडीपी कर सकता है, जो मर्जी कर ले।
हाँ।
उसका इससे कुछ कुछ सामना नहीं है यार। तो food सिक्योरिटी की जो बात है वो हर देश की होती है, वो बड़ी इंपॉर्टेंट होती है, बिल्कुल ठीक बात है।
कुछ लेना देना नहीं। हम्म।
मगर उससे WTO से क्या हुआ है? WTO का ताल्लुक यही है कि देखिए कि जो प्रोड्यूसर को प्राइस मिलती है, जो आपका farmer है, जो आपका प्रोड्यूसर है, उसको इंटरनेशनल प्राइस से ज्यादा आप नहीं दे सकते।
हाँ। हम्म।
आप चाहे दें मगर आप फिर एक्सपोर्ट नहीं कर सकते। तो ये जो सारा ट्रेड की बात होती है, WTO की बात ट्रेड की है, food सिक्योरिटी की नहीं है।
ठीक।
प्रोडक्शन साइड के ऊपर है, कंजम्पशन साइड के ऊपर बिल्कुल उसका कोई सामना नहीं है।
हम्म। अब मैं आपसे यहां पे दो सवाल पूछना चाहता हूं।
तो काय के लिए हम ये सारी दुनिया को कह रहे हैं कि देखिए जी हमने ये करना है क्योंकि हमारी food सिक्योरिटी है। अभी अभी मैंने एक चैनल पे देखा कि हमारे जो डिप्लोमेट्स हैं वो बड़े प्राउडली कहते हैं कि देखो हिंदुस्तान में गरीबी सारी दुनिया से ज्यादा है।
हाँ। हम्म।
अरे भाई ज्यादा हो या कम हो, वो WTO से क्या उसका मतलब है?
हम्म।
तो इसलिए मैं कहता हूँ कि देखिए, अगर हमने अपोज करना है, कोई लॉजिकल बेसिस के हम अपोज करें, ये क्या हो गया कि देखिए जी हमारी food सिक्योरिटी है, तो अगर आप food सिक्योरिटी निकाल दें फिर हम बातचीत कर सकते हैं।
अब मेरा इसमें आपसे दो सवाल है सर। भल्ला साहब, मेरा आपसे दो सवाल है, ठीक, मेरा आपसे दो सवाल है। इससे पहले देवेंद्र आपकी बात पर काउंटर करेंगे। मेरा आपसे दो सवाल है कि आ, ये तो आ, सरकार का फैसला है, हमारी वाणिज्य मंत्री ने जाकर कहा है तो उन्हें पता होगा कि WTO में स्टॉक करने या सब्सिडी देने के खिलाफ कुछ हो रहा है, इसलिए उन्होंने साइन नहीं किया, ठीक? या उन्हें नहीं पता था आपके हिसाब से?
नहीं नहीं, बिल्कुल गलत बात है। हम हम अपोज करते हैं अपोज करने के लिए।
हम अपोज करते हैं अपोज करने के लिए, ठीक है, वो कान में ठीक से रख लीजिए।
हाँ, अरे तो उसका क्या है, कौन कहता है कि नहीं आप food सिक्योरिटी ना करें?
हाँ हाँ हम्म।
आप मेरे को बता दीजिए, एक बता दीजिए, शर्मा साहब से पूछ लीजिए कहां पे लिखा हुआ है कि food सिक्योरिटी आप नहीं कर सकते।
तो आपको लगता है कि हिंदुस्तान की वाणिज्य मंत्री को इस पर, सर एक बात मुझे बताइए, मैं सरल हिंदी में सवाल पूछ रहा हूं कि हिंदुस्तान की वाणिज्य मंत्री को इतने बड़े अंतर्राष्ट्रीय मंच पर यह पता नहीं है कि वो जिस चीज का विरोध कर रही हैं वो उसके प्रोविजन में, प्रावधान में है ही नहीं, आप ये कह रहे हैं,
हाँ <laughs> आप आप भी यही कह रहे हैं, मैं मैं ये कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं, आप पूछ लीजिए।
आप ये कह रहे हैं ना, तो आप कह सकते हैं, ठीक है। पर मेरा एक और बात आपने कहा, एक
मैं कह रहा हूं कि हमारे जो पॉलिटिशियंस हैं, हमारे जो सीनियर ब्यूरोक्रेट्स हैं, WTO में जो बातचीत कर रहे हैं food सिक्योरिटी के बारे में, ये ट्रेड फैसिलिटेशन टॉक्स के बारे में, उससे कुछ मतलब नहीं है।
हाँ। ओ, वो
WTO का एक ही है कि जिसके ऊपर हम बातचीत कर सकते हैं कि उनकी जो रेफरेंस प्राइस है वो सारे देशों के लिए गलत है, वो 86 टू 88 की रेफरेंस प्राइस है।
ठीक है, मैं इस इसी पे आना चाहता हूं क्योंकि ये एक टेक्निकल मामला है, इस पे मैं आपसे समझ लूं। मुझे लग रहा है कि हमारे जो मंत्री हैं और ब्यूरोक्रेट हैं वो केमिस्ट्री के पेपर में फिजिक्स की तैयारी करके चले गए थे, लेकिन खैर मैं और इसको आसान बनाने के लिए आपने एक बात कही कि हम अपने किसानों को जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस देते हैं, यहाँ के अपने दर्शकों की समझ के लिए, वो अंतर्राष्ट्रीय कीमतों से ज्यादा है, ठीक।
हाँ, मैं ये सिंपल चीज ये है कि food सिक्योरिटी का कुछ
हमारे किसान कहते हैं, और जो कि मेरा भी अपना व्यक्तिगत अनुभव कहता है कि हमारा किसान जो लागत लगाता है खेती में वो उससे भी कम है मिनिमम सपोर्ट प्राइस, ठीक। तो आप एक बात करें कि अंतर्राष्ट्रीय कीमतों से ज्यादा है लेवल से, और हकीकत ये है। इस बात को आप जरा समझा दीजिए सर, फिर मैं देवेंद्र जी के पास जाऊंगा। जी।
ओके, देखिए, मिनिमम सपोर्ट प्राइस समझो दो हजार रुपए है एक क्विंटल के लिए, मतलब बीस हजार रुपए है एक टन के लिए, ठीक है।
हम्म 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 हम्म
अब एक्सचेंज रेट हमें पता है, उसको तुम डिवाइड कर दो, आपको प्राइस आ गई कि जो किसान को मिल रहा है उसकी आ गई हमें प्राइस।
हम्म हम्म
अब आप उस प्राइस को कंपेयर करिए कि जो एफओबी जो बाकी देशों में किसानों को मिल रही है एक्सपोर्ट की प्राइस, अगर कोई इंपोर्ट कर रहा है उससे हमें कोई ताल्लुक नहीं है, अगर कोई एक्सपोर्ट कर रहा है उसकी प्राइस से हम देख लें और हमें पता लग जाएगा कि कौन सी ज्यादा है कौन सी नहीं है।
हम्म हम्म
ये सिंपल कैलकुलेशन है, सबने की हुई है।
नहीं भला साहब, भला साहब, इसमें एक समस्या है कि कई बार ऐसा लगता है कि हम पानी में बुलबुला तो नहीं गिन रहे हैं।
बात यह है कि हिंदुस्तान का किसान अगर चार सौ रुपया गन्ने में लगा रहा है तो उसको कम से कम 410 तो मिलना चाहिए। अगर चार सौ रुपया लगाने के बाद उसे मिनिमम सपोर्ट प्राइस के रूप में अगर साढ़े तीन सौ रुपया मिले और भले ही वो अमेरिका या चाइना के स्तर से ज्यादा हो, उससे हमारा तो कुछ भला होता नहीं है ना। हम उस गांव के रामधन किसान को हम, हाँ आप समझाइए।
नहीं नहीं, आप देखिए, अच्छा हाँ, आप देखिए, आपको कोई सैलरी मिलती है तो आप कह रहे हैं कि आपकी सैलरी कोई यूएस के सैलरी से कंपेयर करेंगे?
हाँ हम्म हम्म मिलती है।
नहीं ना, सिंपल हिसाब।
हम्म
तो आप काहे के लिए वो देखिए, आप यहाँ पे जो भी हमारा इंटरनल सिस्टम है, तभी मैं कहता हूं food सिक्योरिटी में हम जो मर्जी कर लें, जो सब्सिडी हमने देनी है कंज्यूमर को जो मर्जी दे दें, मगर प्रोड्यूसर साइड पे आप का ये सारी ट्रेड का यही है कि ट्रेड के लिए सबको लेवल प्लेइंग फील्ड होनी चाहिए।
जी हम्म हम्म ठीक है। हम्म ठीक है। अगर मैंने आपकी बात समझी, इसे इसका जवाब संक्षेप में दे दी, तो आप ये कह रहे हैं कि हम food सिक्योरिटी एक्ट के तहत लोगों को या पीडीएस प्रणाली के तहत लोगों को सस्ता अनाज जीरो रुपए पैसे से लेकर फ्री से लेकर दो रुपया किलो तक दे सकते हैं, रमन सिंह से लेकर नरेंद्र मोदी तक, ठीक।
नहीं, जीरो दे सकते हो, और जीरो के क्या नेगेटिव दो दे सकते हैं, उनको उनको अनाज दो और पैसे भी दे दो, ये भी कर सकते हैं।
लेकिन लेकिन जब हम गन्ना लेकिन जब हम गन्ना, गेहूं, चावल, धान, गन्ना, गेहूं और धान के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य देते हैं, वो अब नहीं दे सकते हैं अगर इस पर हमने दस्तखत किया तो। ये ठीक बात है, मैंने ठीक समझा?
नहीं नहीं नहीं, गलत बात है। मैं हाँ। ये कह रहा हूं कि आप अगर देना चाहें एक रुपए किलो या दो रुपए किलो, आप जीरो रुपए किलो पे दे, मुफ्त दे दें, और उसके साथ मुफ्त दे के आप गवर्नमेंट उनको दस रुपए और हजार रुपए महीने के भी दे दें, ये भी WTO के मुताबिक बिल्कुल ठीक है।
हाँ। हाँ। हाँ ठीक है। देवेंद्र जी, अब बताइए कि सुरजीत भल्ला एक तरफ कह रहे हैं कि इस पर साइन करने से हमें कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि हम पांच लाख करोड़ तक खर्च कर सकते हैं food सिक्योरिटी एक्ट पर, ठीक, और इससे जो हम किसानों को हाँ न्यूनतम समर्थन मूल्य देते हैं वो भी प्रभावित नहीं होता है, जो इनका मोटा मोटी बात हमने समझी।
सौ लाख करोड़ भी कर सकते हैं।
अब बताइए सर, अब आपका जो उन्होंने कहा भल्ला साहब, उनकी बात में अगर आपको कोई खोट नजर आती है तो बिंदुवार बताइएगा। जी।
सबसे पहले तो आज एक तुषार गांधी जी ने एक ट्वीट किया और उसमें उन्होंने लिखा कि अगर अमेरिका भारत से खफा है कि WTO के इशू के ऊपर, तो जरूर भारत ने कुछ अच्छा किया होगा। मुझे बहुत अच्छा लगा कि कम से कम ये एक नॉलेज उन्होंने किया, इस बात इस तरीके से हमें समझ आता है कि कुछ ना कुछ भारत ने अच्छा किया कि अमेरिका हमसे खफा है। अब रही सुरजीत भल्ला जी की बात, काश ये agriculture जानते और काश ये अपने इकोनॉमिक्स भी ठीक करते। देखिए, बिल्कुल गलत बात बता रहे हैं डॉक्टर भल्ला।
अच्छा।
WTO में इशू क्या है? इशू ये है कि 1986-88 में एक एक उन तकरार हुआ, तकरार था कि जो हुआ उसमें फैसला कि उसमें जो आप agriculture एक एग्रीगेट मेजर ऑफ सपोर्ट है उसका, यानी जो आप सब्सिडी देते हैं देश में, वो 10 डेवलपिंग कंट्रीज में 10% का लेवल उन्होंने रखा है, उसको क्रॉस नहीं करना चाहिए। उस समय हमारा बहुत लेवल लो था तो हमने कभी फिक्र नहीं किया।
दस परसेंट मतलब ये है, वो भी लोगों को समझा दूं मैं आपको, जिसको डी मिनिमस लेवल कहते हैं, उसका मतलब ये है कि भारत में अगर धान सपोज करिए 100 लाख टन, 100 लाख रुपए का हुआ है, मैं वैल्यू की बात कर रहा हूं, वैल्यू जो है उसकी 100 लाख रुपए की, तो उसका 10 परसेंट ही आप मिनिमम सपोर्ट प्राइस दे सकते हैं, उससे कम देंगे, 10 परसेंट ही उसका कम देंगे।
ठीक,
अब जैसे आप देखें धान में ये पिछले साल 1310 रुपए प्रति क्विंटल न्यूनतम मूल्य था। WTO कहता है, अगर आप उसके अध्ययन देखें कि आपने 10 परसेंट लिमिट को क्रॉस कर से 24 परसेंट पे आप ले आए हैं। आपका धान का जो प्राइस है वो 24 परसेंट है इस समय, जो डी मिनिमस लेवल जो है वो 10 परसेंट है, आप 24 परसेंट दे रहे हैं, ये ठीक नहीं है, ये WTO इनकम्पैटिबल है, इसको वापस करिए, ये उनका कहना है।
मर जाएगा हमारा किसान तो। हाँ
अभी गेहूं में हमारा जो दाम है वो अभी 10 परसेंट पे नहीं पहुंचा है, तो अभी हम उस पर ठीक है, लेकिन धान के उसमें हम क्रॉस कर चुके हैं। भारत का ये, इसका मतलब साफ हुआ कि जो मार पड़ेगी वो किसानों पे पड़ेगी, कि आप मिनिमम सपोर्ट प्राइस को कम करिए, क्योंकि WTO के माध्यम से हमें वो 10 परसेंट पे लाना है, तो यानी 1310 के रुपए की बजाय से वो 500 रुपए पे आ जाएगा ये तकरीबन।
ठीक है, हम्म
तो अगर ये होता है तो आप देखते हैं हमारा किसान पे कितनी बड़ी मार पड़ती है। ये है असली इश्यू।
हम्म
और इसलिए आपने देखा कि बाली का जब मिनिस्ट्रियल हुआ दिसंबर में, तो उस समय भारत सरकार ने जो समझौता किया कि हम चार साल के लिए पीस क्लॉज लेते हैं, मतलब चार साल आपने डेफर कर दिया उस इश्यू को, आपने ट्रेड फैसिलिटेशन को मान लिया।
ठीक,
आनंद शर्मा आखिरी तक बोलते रहे, शोर मचाते रहे, लेकिन अंत में वो साइन कर चुके थे और वो उस बात को मान गए वो।
ठीक है, ठीक है,
और ये हमारा हर बार का रहा तरीका, जब भी मैंने देखा है दुनिया में, जब भी हमारे एग्रीमेंट्स होते हैं WTO के माध्यम से ट्रेड के, हम शोर मचाते रहते हैं, एंड में हम मान लेते हैं।
ठीक है, कम टू the point पर आते हैं सर। ठीक है, पॉइंट पर आते हैं सर।
एक मिनट, अभी आप सुन रहा था कि अब जो सिचुएशन है, मैं उसी पे आ रहा हूं कि चौदह चौदह जो वहां फेडरेशन है अमेरिका की जो एक्सपोर्ट करती है agriculture कमोडिटीज को, उन्होंने अपने यूएस ट्रेड रिप्रेजेंटेटिव को लिखा है कि साहब आप जो हैं ये हाँ आपने गलत किया है इंडिया को, जो आपने इतना लीवरेज दे दिया चार साल का, हमारे इंटरेस्ट जो है इससे इफेक्ट होते हैं।
हाँ ठीक है,
यानी अगर किसान की इनकम बढ़ती है हमारे इंडिया में तो वो अमेरिका का एक्सपोर्ट रुकता है, इसलिए आप उसकी इनकम कम कराइए, हमारे कमर्शियल इंटरेस्ट तभी बचते हैं।
हम्म
बड़ा साफ है, वो तो चाहते हैं कि हमारा किसान खेती बंद करे और वहां से सस्ता अनाज बाहर भारत में आए, क्योंकि वो हाईली सब्सिडाइज्ड है, उसको चैलेंज नहीं किया भारत ने। तो सुरजीत भल्ला जी को पहले समझना चाहिए किस बात की वो कर रहे हैं। ये सिर्फ एक आइडियोलॉजिकल पोजीशन लेकर उसको डिफेंड करना बिल्कुल गलत है। और दूसरा मैं आपको बता दूं कि रेफरेंस प्राइस को इंटरनेशनल जो ये कह रहे हैं रेफरेंस प्राइस, कोई इंटरनेशनल रेफरेंस प्राइस नहीं, इन्हीं लोगों ने बनाया हुआ है। अगर आपने रेफरेंस प्राइस को रेफरेंस प्राइस से कंपेयर करिए, जब भारत एक्सपोर्ट करता है तो उसका एफओबी प्राइस देखिए, अमेरिका के एफओबी प्राइस से आप कंपेयर करते हैं।
हाँ हाँ,
भारत की आप जो किसान की कीमत है उसको आप एफओबी प्राइस से कंपेयर करके कहते हैं कि हमारे किसान को ज्यादा मिलता है।
एक बात ठीक है देवेंद्र जी, वो रेफरेंस प्राइस को छोड़, देवेंद्र जी रेफरेंस प्राइस को छोड़ देते हैं क्योंकि देवेंद्र जी
रवीश जी, अगर हमारे किसान को ज्यादा मिलता है इंटरनेशनल प्राइस से, एक मिनट, एक एक मिनट, एक बात अच्छी नहीं, एक मिनट, एक सुन लीजिए बात,
एक एक सवाल पूछ लूं मैं Devinder Sharma से।
हाँ
एक मिनट बात सुन लीजिए, बात खत्म करने दीजिए, मुझे बात खत्म करने दीजिए।
प्लीज, हाँ हाँ
अगर भारत के किसान को ज्यादा कीमत मिलती है तो अमेरिका का किसान भारत में माइग्रेट करता, वो चाहता कि हम भी भारत में आए, बल्कि ऐसा नहीं हो रहा, सब जानते हैं।
हम्म ठीक है।
अब सुरजीत जी आप सवाल पूछ लीजिए और मैं भी एक देवेंद्र सर।
तो एक एक सवाल पूछ सकता हूं मैं?
हाँ यस पूछ सकते हैं सर, पूछिए ना।
हाँ, Devinder Sharma जी, आप कह रहे हैं उन्नीस सौ छियासी अट्ठासी की तब इंटरनेशनल प्राइस कोई एक सौ पच्चीस रुपए टन की थी गेहूं में, आजकल कोई तीन सौ रुपए टन है। आप जानते हैं एक भी किसान दुनिया में जो एक सौ पच्चीस रुपए टन में कर रहा है, अमेरिकन farmer भी, उसको भी तीन सौ पच्चीस रुपए टन मिल रहा है, तो तीन सौ पच्चीस डॉलर टन मिल रहा है। तो उन्नीस सौ छियासी अट्ठासी की जो आप बात कर रहे हैं वो कोई भी नहीं मानता, ना अमेरिकन मानता है, ना जिम्बाब्वेन मानता है, ना क्यूबन मानता है, ना कोई भी नहीं मानता है।
हम्म एक मैं एक भल्ला साहब देवेंद्र जी, ठीक है, भल्ला साहब और देवेंद्र जी, ये वाला पॉइंट मैं छोड़ देना चाहता हूं, ठीक है
वो तो हमें पता है गलत है। आप ये डेड हॉर्स को काय के लिए लगा रहे हैं? वो तो कोई WTO भी मानता है कि वो गलत है। तो आप वो ले आए हैं कि देखिए जी हमें वो कह रहे हैं, दुनिया कह रही है कि उन्नीस सौ छियासी अट्ठासी की प्राइस लो।
सर, ए, एक सेकंड भल्ला साहब, भल्ला साहब देवेंद्र जी, ये वाला रेफरेंस पॉइंट वाला मामला छोड़ देते हैं, बहुत टेक्निकल है, जब तक आप बुनियादी रूप से ना समझाएं फिर दर्शकों के लिए फिर वो पकड़ पाना कि हम कहां से और किस चीज की बात कर रहे हैं उसको।
अरे कोई भी नहीं ले रहा भाई साहब।
जो देवेंद्र जी मुझे ये बताइए कि सुरजीत भल्ला कह रहे हैं, हाँ
नहीं, मेरे को यही कहना है कि आइडियोलॉजी, अगर Devinder Sharma इतने इतने शौक से आइडियोलॉजी की बात कर रहे हैं, उनको भी अपनी थोड़ी आइडियोलॉजी देखनी चाहिए ना, वो कौन सी है, कौन से साल की आइडियोलॉजी है उनकी।
हाँ नहीं आइडियोलॉजी की नहीं, हम प्रैक्टिकल बात कर रहे हैं। अगर देवेंद्र जी मुझे एक बात बताइए कि अगर अगर सुरजीत भल्ला कह रहे हैं कि मिनिमम सपोर्ट प्राइस इससे प्रभावित नहीं है, हमारा food सिक्योरिटी एक्ट इससे प्रभावित नहीं है, तो क्या हिंदुस्तान को दस्तखत नहीं करना चाहिए? क्योंकि इससे करने से लाल फीताशाही से भले हमको फायदा ना हो, लेकिन अब WTO तो पिछले दरवाजे से तो आ ही रहा है। अगर रामविलास पासवान कह रहे हैं कि आप ज्यादा मत खरीदिए, अगर वो कह रहे हैं कि आप बोनस मत दीजिए, तो वहां साइन नहीं करके तो यही काम तो वो कर ही रहे हैं सर।
असली भाई भाई साहब, आखिरी बात, आखिरी बात, सिंपल बात मेरी सुन लो, जो मैं कह रहा हूं कि food सिक्योरिटी को WTO की डिस्कशन में ना लाइए, उसे वो बिल्कुल गलत है, वो कोई वही तो वो बिल्कुल गलत है।
हम्म जी नहीं जोड़ रहा हूं, वो तो आपका पक्ष है, मैं इनसे ले रहा हूं सर। ठीक है, वो आपका पक्ष है, वो आपका पक्ष है, पर इनसे मैं ले रहा हूं।
आप काहे के लिए बार बार सारी दुनिया घूम घुमा के फिर आप food सिक्योरिटी पे आ गए।
देवेंद्र जी नहीं आ रहा हूं मैं, वहां नहीं आ रहा हूं मैं, एक सवाल।
उसी से मैंने शुरू किया था कि food सिक्योरिटी का मामला WTO से कोई सहमत नहीं।